दुनिया की अर्थवेवस्थाओं पर निगरानी रखने वाली रेटिंग एजेंसी फिच ने भारत की अर्थवेवस्था में भारी गिरावट की आश्यंका जाहिर की है ऐसा अनुमान जताया गया है कि मौजूदा वित्तवर्ष 2021 के दौरान भारत की एकोनॉमी में 10.5% की बड़ी गिरावट आ सकती है इससे पहले फिच ने 5% तक की गिरावट की बात कही थी फिच ने इस बात पर चिंता जताई है कि अनलॉक के बाद अब जहां अर्थवेवस्था खुल रही है तो अक्टूबर दिसंबर की तीसरी तिमाही में जीडीपी में बड़िया सुधार होना चाहिए लेकिन संकेत बता रहे हैं कि सुधार की गती धीमी असमान होगी बता दें कि इसी विच्टवर्ष में पहली तिमाही में जीडीपी में माइनस 24% की एतिहास से गिरावट दर्स की गई थी ये आधूनिक भारत की सबसे बड़ी गिरावट थी इसकी वज़े बताई गई पहले से ही कमजोर एकोनॉमी पर कोरोना की वज़े से मार्च में लगाया गया सख्त लॉकडाउन